कुट बॉर्णिंग स्टेंट्स ये साइंस की बुक में हमारा चेप्टर 16 लाइट प्रकास ही चल ला था जिसमें आपको इसके एक्साइज के मैंने 11 तक का कुश्चन बता रहे थे आज 12 कुश्चन है कैसे आप अपनी आखों की देखभाल करेंगे इसका अंसर मैं यहां पर लिखा हुआ इसको इसको अंसर आप देख सकते हैं इसको के रवाइस तो सम टिप्स आरेस फोलोज कुछ जो है इसके आंको देखने के निमने उपाए हैं पहला डू नॉट रीड इंटू टू ब्राइट और टू डिम लैट अतिदिक प्रकास और कम प्रकास में जो है वह पढ़ना नहीं चीए डू नॉट लुक टेरेक्टली अड़ ब्राइट ऑब्जक्ट और सन किसी भी चमकिली जो चीज है उसको सीधे आंकों से देखना नीचे जैसे कि कोई चमकिली बस्तू है या सूर्य है जो बड़ा परकास चरोत है तो नॉट कीप दबुक टू क्लोज टू इयर आइस वाल डिडिंग जब आप पढ़ते हैं तो अ अपने आखों को रगड़्य मत ठंडे पानी से उनको दो ये इन केस ऑव एनी प्रॉब्लम लाइक इचिंग और बर्निंग सेंसेशन कंसल्ट डॉक्टर यदि आपके आख में खुजली या जलने यसी कुछ इस्तिती उत्पन्न होती है इस्तिती आती है तो डॉक्टर से ज अगल ऑफ 90 डिग्री टू दैंसिटेंट रे यदि यदि रफ्लेक्टर रे का कौन जो है 90 अंच का है तो हमने जो इंसिदेंस रे है यानि जो आपतित किरण है तो उस पर जो है कितना कौन बनेगा हमने बताना है तो वी नो देट अंगल आप इंसिदेंस रे इस इकल टू हम जानते हैं कि जो आपतित कौन होता है वह आपतित किरण का जो आपतन कौन होता है वह हमेशा जो परावर्तित किरण का जो परावर्तित कौन होता है उसके बराबर होता है ठीक है तो हमको जो होता है एनिकी जो यह है इंसिदेंस रे और यह है रेफ्लेक्टर रे तो इसक एकल टो अनलर होता है बट इंगल तेट हमको दिया गया है कि दोनों ही जो है वह एंगल itना बना रहे हैं मिल करके 90 Kand मिल रहे हैं ठीक है तो एकल टू एकल टू एंप एंगल तो हम क्या करेंगे एंगल आई अनलर मिल कर नब लोड रहे है मिल कर नव Дोनों ही इनना हो ग्या तो इनल एंगल खोनु तो नेक्ट आउं और चांउ आ हो जहाँ किल टुम मेरे क्रफ्टे पर्ट इमादेद चारे इंट्व गांटने चान funcion vacuum टो नेक्स पिर आ़िन करटी फोरिवाँ मिरेच फॉर्टियंट इक दो 一 proud समतल दरपण को एक दूसरे के सामने 40 मिटर की दूरी पर रख दिया जाए और उन दोनों के बीच में एक मौमबत्ती जला दी जाए तो उन दोनों ही दरपण पे समतल दरपण, पे कितने जो हैं वो तो मौंबत्ती की जो प्रतियम्ब हैं वो कितने प्रतियम्ब बनेंगे तो वेंदे मिर्ट सार परलेल टू इच अधर जब जो है समतल दरपनों को एक दूसरे के समानतर रखा जाता है देन वी गट इंफिनेट नंबर सो इमेज़ेस तो उसके पश्चा उसमें उसके पश्च इस तरह से यहां पर यह जो है वह उस दरपन पर आप्तित होती है जैसा कि आपको चितर में दिखाया गया है यह दो दरपन है इस तरह से यह यह जो है के रण तीस अंगल की डिगरी में जो है आप दिखी हो रही है ट्रॉब रफ्लेक्टर दर फॉम दे से रखर तो दूस्रे दरपन से उस कि रन उस परावर्तित के रण का जो है पहरे चितरा हमने बनाना है ठीक है तो इस तरह से 30डिरी के एंगल पर हमने दूसरी दर्फन तो होगा तो यहां से यहीं से हैं यहां हो जाएग़ मिले गए तो यहां से भी दूसरे दरपन से जो है जो रिफलेक्ट होगी तो यहां से इस तरह से 60 एंगल का बनाएगी और इस तरह से दोनुकों के बीच में फिर से नॉर्मल आ जाएगा यहां पर दो दरपन आपस में लगाएवे तो इस तरह से इसका आरेक यह हमारा बन जाएगा ठी आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा ठीक है